तो हलो गाइस वेलकम बैक टू माई नीव वीडियो तो आज के वीडियो में हम लोग फुल होम इंटीरियल डिजाइन को देखने वाले हैं मतलब एक बोक्स बना दिया है कर दो दिए उसके निचे शूरेक बनाया है और इसमें मतलब एक लानी के लिए शूस में भूबर टैप में बनाया गया कुछ इस तरीका से दिखता है कुछ डिजाइन इस तरी का से है और दोर कुछ देख सकते है अंदर के तरफ में डवल से देख शुका है शुर रखने के लिए कोई दिकतने स्पेस बहुत है और इतर साइड में देखा जाए तो एक टीवी केमनेट बना हुगा है जो लकड़े का लकड़े बीनियर के फिनिशिन में है और कुछ लकड़े का भी इस्तमाल किया गया है इस इधर देख सकते हैं सिंपल इस तरीके से कुछ दिजाइन दिख या है यह हॉल है और फैन भी मतलब फैन भी अपना उट के हिसाब से मंगाया गया है कि मैचिंग है जाए को कुछ इस तरीका से दिखता है दूर से देखने से लुक तो जबर्दस्ता आ रहा है और बालकोनी इधर है देडिनिंग गॉल है पुरस्ताइड में किचेन है जल्दी उधर भी आपको दिखाते हैं वाहर बालकोनी से बैटके नजारा बहुत अच्छा है इधर का और यह हो गया फास्ट बेड्रूम बेड्रूम के एंट्री करते के साथ ही दो खिड़की यह विंडो जो रोशनी के लिए दिया गया है और अपना इंटीरियल डिजाइन के उपर देखा जाए तो वाड्रूम बना गया है यह स्टेडी टेवल अटेच है विछले वीडियो में आपने देखा हुई होगा इस वीडियो में आप लोग को पूरा टूर दिखा दे रहा हूं घर का और यह अपना वाड्रूम के साथ में आटेच मतलब साइड में बातरूम है उसमें भी इंटीरियल का काम किया गया है उसको भी देखते हैं अगर इसका फुल वीडियो देखना है तो इससे पहले भी एक वीडियो दाल चुका है इसी अलमारी का इसको जाकर आप देख सकते हैं आई बटन पे लिंक दिये दिया जाएगा अगरे अटेच बात्रों में अंदर से कुछ इस तरीके से दिखता है नीचे में हम लोग ने सिंग वास्मेशन के लिए इस दल्ट बॉक्स बना दिया है तो साइड से कुछ इस तरीके से दिख रहा है कि इसके साथ अभी किचेन में आप लोग खोल ले चलते हैं कि कुछन के भी आपको वीडियो चाहिए है तो पिछले वीडियो में दे चुका है यह सिप फाइनल स्टेज में दिखाया जा रहा है यह देख सकते हैं वेजिटेवल प्लोट है यह कॉर्णर बोक्स है इसमें सि देख सकते हैं इधर यह दिया है वाइर बास्केट चार इंच का दिया है छे इंच का दिया है और नीचे आठ इंच का दिया है और साइड में टेंडम दिया है चार भी टेंडम ही है और उसके साइड में वाश मेंसान के लिए एर जाने के लिए कट आउट दिया है और इध थोड़ा कुछ open खिड़की के टेप साइड में open है और यह open mirror बनाया है और इसके साथ में दूसरा bedroom में लेके जाए जाए तो इसदा दूसरा bedroom में sliding wardrobe बनाया है जो पिछले वीडियो में इसको भी देख चुके होंगे आप लोग और यह कुछ बाहर से देखने से इस तरीके से दिखता है यह भी veneer finishing में है मतलब इधर हम लोग ने इस flat में पूरा veneer finishing के ही साथ काम किया है तो वीडियो पसंद आये तो चैनल को सबस्क्राइब करें और इसी तरीके से निव डिजाइन अपडेट के लिए चैनल पर बने रहें पर चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें